नमस्कार दोस्तों, SWARNANK IAS में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आशीष सिंह। उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक होंगे। आज फिर एक नए टॉपिक के साथ आपसे जुड़ा हूं। दोस्तों, देश में चुनाव का माहौल है और इस चुनाव के माहौल के बीच में वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन की एक नई टर्म निकल के आई है, Inheritance Tax। आज हम इस टॉपिक में समझेंगे कि Inheritance Tax क्या होता है, किन देशों में इसे लगाया जाता है, क्या भारत में कभी इसे लगाया गया था, क्या हमारे यहाँ ऐसी परिस्थितियाँ हैं कि इसको लगाया जा सके, किन लोगों पे लगाया जाएगा और इसके क्या प्रो एंड कॉन्स होंगे, उन सभी चीज़ों को हम समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। आइए चलिए समझते हैं।
दोस्तों, अभी रिसेंटली कांग्रेस के एक लीडर सैम पित्रोदा ने Inheritance Tax की वकालत कर दी और इसके बाद कुछ ऐसी बयानबाजी शुरू हुई पूरे देश में कि Inheritance Tax का मुद्दा एक बड़ा मुद्दा बन गया। चलिए आज समझते हैं कि Inheritance Tax क्या होता है और क्या इसे इंडिया की इकोनॉमी में लागू किया जा सकता है। दोस्तों, Inheritance Tax ऐसा tax होता है जिसमें जो संपत्ति का मालिक होता है उसकी डेथ के बाद उत्तराधिकारी को जब संपत्ति मिले तो उस संपत्ति पर कुछ सरकार tax ले। वो tax एक विरासत tax या Inheritance Tax के रूप में लिया जाएगा और ये जो tax है जिसे संपत्ति विरासत में मिल रही है उसके द्वारा चुकाया जाएगा। अब ऐसे समझने में तो ये विचार बहुत अच्छा लगता है कि देश के जितने अमीर लोग हैं उनकी संपत्ति आधी हो जाएगी, सरकार उनको 50% tax लगा देगी और कितना बढ़िया बढ़िया रहेगा, सरकार के पास पैसा आएगा, गरीबों को बांट देंगी। लेकिन अब इसकी प्रैक्टिकलिटी को समझने के लिए एक एग्जाम्पल से हमको दे-, इसको देखते हैं कि देखिए, एक व्यक्ति जिसने पूरे जीवन में 10 लाख रुपए की पूंजी कमाई, स्टॉक, शेयर्स, घर बनाया उसने, बिल्डिंग ली या कहीं प्लाट डाला, कुल मिलाकर उसकी संपत्ति जो है वो 10 लाख रुपए की है। अब जब 10 लाख रुपए पे 50% सरकार मांगने लगेगी तो क्या होगा? अगर वो व्यक्ति उस घर में अकेला कमाने वाला था, जैसे कि आप देखते हो हमारे भारत में कितनी अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ती जा रही है, तो वो अकेला कमाने वाला था और बाकी की अभी जॉब नहीं लगी, तो उस कंडीशन में क्या हो रहा है कि भाई वो 10 लाख रुपए की पूंजी पर वो पा-, पहले 5 लाख रुपए का tax चुकाएगा और उसके बाद जो उसको विरासत में उसके पिताजी से या किसी और से जो संपत्ति मिली है उसका वो मालिक होगा। और आपको क्या लगता है कि इतने बड़े-बड़े जो बिजनेस हाउसेस हैं वो अपनी संपत्ति का आधा सरकार को दे देंगे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि इन सब ने एक तरह के ट्रस्ट बना के रखे हैं। ये परिवार नहीं है, ये ट्रस्ट हैं और इनकी ट्रस्ट से इनको एग्जम्पशन मिल जाएगी इन सब चीज़ों से लिए, तो ये कभी भी उस दायरे में नहीं आने वाले। और इस दायरे में कौन आएगा? इस दायरे में आएगा मिडिल क्लास, जो सबसे ज़्यादा इसमें सफ़र करने वाला है। और हमारा मिडिल क्लास इतना ज़्यादा होशियार नहीं है, उसकी होशियारी और अलग ही लेवल की है। अब आपको दिखाता हूँ, क्योंकि सोचिए कि एक व्यक्ति ने पूरे अपने जीवन भर की कमाई में एक मकान बनाया, क्या वो ट्रस्ट के नाम पे कर देगा उसको? कभी नहीं। ये स्थिति है हमारे मिडिल क्लास की कि ऐसा अगर क-, किया जाएगा तो सबसे ज़्यादा सफ़र भी वही करने वाला है।
और दोस्तों एग्जाम्पल दिए जा रहे हैं यूएस के, दूसरे देशों के एग्जाम्पल अब आपको कहाँ एग्जिस्ट करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। जापान में पचपन परसेंट लगता है, ठीक। साउथ कोरिया में पचास परसेंट लगता है, ठीक। फ्रांस में पैंतालीस परसेंट लग रहा है। यूएसए और यूके में, यूके जैसे देशों में चालीस परसेंट के आसपास लग रहा है। अब अगर ये देश लगा रहे हैं तो उसका कुछ कारण होगा, उसको भी जान लें कि भाई यहाँ का जो सोशल सिस्टम है वहाँ पे वृद्ध को, मतलब जो बुजुर्ग हो जाते हैं उनकी देखभाल बच्चे नहीं करते जैसा कि इंडिया में होता है। वहाँ उन बुजुर्गों की देखभाल सरकार करती है। दूसरी, वहाँ एक व्यक्ति अपने पूरे जीवन काल में तीन चार शादी कर डालता है, तो उसका परिवार, उसका पहला बेटा कौन था, किस पत्नी से था, वो इतना भी एक दूसरे के लिए मायने नहीं रखता। अठारह साल में वहाँ एक अल-, अलग प्रकार की लिबर्टी हो जाती है और वहाँ का सिस्टम ही अलग है। वहाँ के सिस्टम से हम कंपेयर नहीं कर सकते अपने आप को। दूसरी चीज़, ये तो हमने देखा सोशली, अगर हम इसको इकोनॉमिकली देखें तो यूएस की जो पर कैपिटा इनकम है वो बासठ लाख रुपए है, यानी कि पर व्यक्ति जैसे ही वो अठारह साल का होता है वो बासठ लाख रुपए कमाने के लिए एलिजिबल हो जाता है अगर वो ठीक ठाक मेहनत करने वाला है तो। और इंडिया में क्या स्थिति है, इंडिया में जो पर कैपिटा इनकम है वो है टू पॉइंट टू फाइव लाख। तो अब आप सोचिए सवा दो लाख और बासठ लाख कितना डिफरेंस है, है ना, इकोनॉमिकली, कि भाई अब जब हम बासठ लाख पे पहुंच जाएं तब लगा लीजिएगा। तो अभी तो हम बहुत दूर हैं साहब इस चीज़ से। यदि हम जापान की बात करें तो जापान में अट्ठाईस लाख के आसपास वहाँ की पर कैपिटा इनकम है, साउथ कोरिया में बत्तीस लाख के आसपास पर कैपिटा इनकम है। तो इन देशों से कंपेयर करने से पहले हमको इस चीज़ को समझना चाहिए कि भाई हम कहाँ एग्जिस्ट करते हैं। तो दूसरे देशों से कंपेयर नहीं कीजिए, वहाँ क्या हालात हैं, क्या स्थिति है, क्या सोशल सिस्टम है, क्या इकोनॉमिकली कितने डेवलप है वो, उस चीज़ को देखना और फिर उसके अनुरूप अपने स्ट्रक्चर में उसको ढालना, ये ज़्यादा ज़रूरी है। नाइनटीन एट्टी फाइव तक भारत में भी एक स्टेट ड्यूटी नाम का एक tax हुआ करता था। आइए हम देखें इसका क्या हुआ। स्टेट ड्यूटी एक्ट पास होता है नाइनटीन फिफ्टी थ्री में। इसमें जो लिमिट लगाई जाती है वन पॉइंट फाइव लाख से ऊपर जितने भी प्रॉपर्टी मिले उस पर tax लगाया जाता था, और इसकी सबसे ज़्यादा लिमिट होती थी बीस लाख से ज़्यादा पर एट्टी फाइव परसेंट की एलिजिबिलिटी आपकी tax लगने की हो जाती थी। समझ रहे हैं, एट्टी फाइव परसेंट, पंद्रह परसेंट है जो बारिश को मिलने वाला है और एट्टी फाइव परसेंट उसमें से सरकार ले लेगी। इसको पास किया गया था जस्टिस और इक्वालिटी के नाम पर कि भाई ये जो वेल्थ है इससे सरकार वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन करेगी और लोगों में इक्वालिटी आएगी। पर ऐसा नाइनटीन एटी फाइव में क्या हुआ कि इसको अबॉलिश करना पड़ा। पहला रीज़न था कॉस्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। इसका बहुत ज़्यादा कॉस्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन था, मतलब आप सोचिए कि अगर सौ रुपये सरकार tax कलेक्ट कर रही है और उसमें से निन्यानवे रुपये उसमें खर्च हो जा रहे हैं तो क्या ये फीजिबल है? दूसरा, अगर हम देखें बजट 1980-81 में ग्रॉस tax revenue जो इस tax से कलेक्ट हुआ वो हुआ तेरह करोड़ रुपए, और ये कलेक्शन जो टोटल ग्रॉस tax revenue था उसका पॉइंट वन परसेंट था, और लगभग इतने ही रुपए उसमें कलेक्ट करने में खर्च हो गए। साथ ही साथ इसका जो कैलकुलेशन का स्ट्रक्चर था वो भी बहुत कॉम्प्लेक्स था। आप समझिए कि भाई एक व्यक्ति है, अब उसने दस लाख रुपए की पूंजी कमाई, तो वो दस लाख रुपए की पूंजी में क्या करेगा? कुछ जेवर लेगा, कुछ कैश रखेगा, कुछ ज़मीन लेगा, कुछ कहीं मकान बनाएगा। तो इन सब चीज़ों का अलग-अलग लेवल पे कैलकुलेशन होगा, अलग-अलग लोग की एक्सपर्टीज़ लगेगी। तो अब वो अलग-अलग लोगों की जब एक्सपर्टी लगेगी तो सरकार का खर्चा भी तो कुछ होने वाला है, और इस कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर को हर व्यक्ति नहीं समझ पाएगा। हर व्यक्ति का सोशल स्टेटस अलग-अलग है, कुछ लोग पढ़े लिखे हैं, कुछ लोग नहीं भी पढ़े लिखे, कुछ लोग समझते हैं उस चीज़ को, कुछ लोग नहीं भी समझते हैं। दूसरा, एक लिटिगेशन प्रॉब्लम अलग आती है कि भाई अब क्योंकि हम जॉइंट फैमिली में तो वैसे भी रहते हैं, जॉइंट फैमिली में रहने का एक कुछ फ़ायदे हैं तो कुछ नुकसान भी हैं। अब जॉइंट फैमिली में रह रहे हैं तो भाई अगर तीन भाई हैं, तीनों भाइयों के बीच में अगर कोई उस property को लेके ठीक ठीक हो गया तो ठीक है, और अगर कोई विवाद हो गया तो क्या होगा? विवाद की स्थिति में क्या होगी कि भाई वो जाए, property चली जाएगी लिटिगेशन में। और अब अगर सरकार भी वहाँ मानने को तैयार नहीं कि ये property इतने की है, तो एक, एक केस सरकार पे और लग जाएगा, तो सरकार भी लड़ती रहेगी। फिर उसके बाद अब कोर्ट की पेंडेंसी आप देख ही रहे होंगे कि जो ज्वलंत मुद्दे हैं उनके तो समय पर रिजल्ट नहीं आ पा रहे हैं, उस पेंडेंसी में और एक और नया मुद्दा जुड़ जाएगा। दोस्तों, एडम स्मिथ, जिन्हें capitalism का जनक कहा जाता है, आइए देखते हैं उन्होंने टैक्सेशन के बारे में क्या सिद्धांत दिए। उन्होंने उसके चार मुख्य सिद्धांत दिए, जिसमें पहला था कैनन ऑफ इक्वालिटी, इक्वालिटी का सिद्धांत, जो कहता है कि किसी व्यक्ति पे जितना भी tax लगे वो एक प्रोपोर्शन में लगे, कि जो व्यक्ति जितना कमा रहा है उसके अकॉर्डिंग उस tax के वो दायरे में आए। इसका एग्जाम्पल देखिए, इनकम tax एक स्लैब के अकॉर्डिंग लगता है कि आप कि पाँच लाख इनकम है तो आपको कितना लगेगा, आप दस लाख इनकम है तो कितना लगेगा। और वहीं जीएसटी, मुकेश अंबानी भी बिस्किट खरीद रहे हैं तब भी उनको जीएसटी उतना ही पेड करना पड़ेगा, अगर उस पर अठारह परसेंट जीएसटी है तो अठारह परसेंट ही चुकाना पड़ेगा, और एक गरीब व्यक्ति भी खरीद रहा है तो भी उसको अठारह परसेंट ही चुकाना पड़ेगा। दूसरा है कैनन ऑफ सर्टेनिटी, कि एक निश्चितता होनी चाहिए किसी भी चीज़ की कि कितना, कब और किस प्रकार से लगाया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, हमारा जो फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होता है वो होता है इकतीस मार्च को। सरकार को आपको इकतीस मार्च में अपना रिटर्न जमा करके और वहाँ tax जमा करवाना रहता है। अब मान के चलिए कल को आपसे सरकार कहने लगे कि आपको अगले महीने tax देना है, क्या आप दे पाएंगे? क्यों? क्योंकि मार्च में जब हमको tax देना रहता है तो हमको पता रहता है कि भाई सैलरी कम आएगी, खर्चे कम करें, तो एक महीने पहले से हम उसकी प्लानिंग कर लेते हैं। तो एक निश्चितता है कि हमको इकतीस मार्च में ही देना है, इसलिए हम वो tax दे पा रहे हैं। अगर निश्चितता ना रहेगी तो हम ना दे पाएंगे। और एक स्लैब है कि हमको पता है एक्चुअल में कितना देना है।
तो उस दायरे में हम कैसे आएंगे, उसके अकॉर्डिंग हम अपना एडजस्टमेंट कर लेते हैं। अगला है कैनन ऑफ कन्वीनियंस। जो ये प्रोसेस है उसकी कन्वीनियंस बनी रहनी चाहिए। जैसे कि tax के रिफॉर्म किए, अब जैसे वैट था तो उसमें कॉम्प्लेक्सिटी बहुत ज़्यादा थी, लोगों को समझ में नहीं आता था। डिजिटाइजेशन किया, तो ये सब चीज़ें रिफॉर्म लोगों को कन्वीनियंस की ओर ले जाते हैं कि आसानी से लोग दे पाएंगे, आसानी से लोग समझ पाएंगे tax को, तो इकोनॉमी के लिए उतना ही अच्छा है। अगला है कैनन ऑफ इकोनॉमी। जैसा कि मैंने आपको बताया था, सौ रुपये का कलेक्शन हो रहा है और निन्यानवे रुपये उसमें खर्च हो रहे हैं, तो वो कहीं से भी ना सरकार के लिए अच्छा है ना लोगों के लिए अच्छा है। और दोस्तों, यदि आपको फल खाना है तो पेड़ की झाड़ी नहीं काटी जाती, फल तोड़ा जाता है। तो यदि आप चाहते हैं आपको वो फल प्राप्त होता रहे तो ज़रूरी है कि वो सर्वाइव करे, चाहे कोई बिजनेस हो चाहे कोई इंडिविजुअल हो, इन सब की एक्टिविटी अपनी अपनी जगह पे बहुत ज़रूरी है। कई बार ये मुद्दा छिड़ता है कि कुछ चंद लोगों के पास पैसे हैं और वो इस वेल्थ का यूज़ कर रहे हैं, पर वो वेल्थ का यूज़ हो रहा है तो उससे इकोनॉमिक एक्टिविटी भी चल रही है कहीं ना कहीं। फॉर एग्जांपल, आप मान लीजिए कि चलो ऐसा भी कर लेते हैं हम, एक व्यक्ति है जिसकी पाँच हज़ार करोड़ की कंपनी है, अब उस पर इनहेरेंट tax लग गया पचास परसेंट का, उससे क्या होगा, ढाई हज़ार करोड़ सरकार के पास चले जाएगी उस कंपनी की वैल्यू। अब सरकार क्या उस बिजनेस को रन कर पाएगी? और बचे हुए ढाई हज़ार करोड़ में क्या वो व्यक्ति उस बिजनेस को रन कर पाएगा? तो ये भी एक सोचने वाला मुद्दा है। गवर्नमेंट लगातार ऐसी स्कीमें चलाती रहती है जिससे बिजनेस का डेवलपमेंट हो सके, नए एंटरप्रेन्योर आगे आ सके, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो, देश में इकोनॉमी का अच्छा माहौल बने। इन सब क्षेत्रों में सरकार लगातार काम करती रहती है और इसी के नतीजे हैं कि आज हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी बाकी देशों में, आज एट प्रेजेंट में बाकी देशों की कंडीशन वैसी नहीं है इकोनॉमिक एक्टिविटी को लेके कोविड नाइन्टीन के बाद से, लेकिन भारत एक सुदृढ़ स्थिति में है इस समय, सबसे तेज ग्रोइंग इकोनॉमी है हमारी। इसलिए इस मार्केट की स्टेबिलिटी बनी रहे, ऐसे ही काम किए जाएं जिससे हमारी इकोनॉमी और अच्छे तरीके से आगे ग्रोथ कर सके। और दोस्तों, सरकार का जो उद्देश्य होता है वह देश की इकोनॉमिक एक्टिविटी को बढ़ाना होता है, ना कि उसमें डिस्टर्बेंस पैदा करना। हम मानते हैं कि सरकार को पैसे की ज़रूरत होती है, revenue सरकार को tax से ही आता है, लेकिन वो tax इतना भी ना हो कि लोग सर्वाइव ना कर पाएँ। अगर इसी के बदले अगर इकोनॉमी की एक्टिविटी अच्छी रहेगी, ज़्यादा से ज़्यादा लोग अधिक से अधिक कमाएंगे, तो tax भी उतना ही ज़्यादा कलेक्शन होगा सरकार के पास, और सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर, सोशल स्कीम और टेक्निकल एडवांसमेंट में उतने ही अच्छे और बढ़िया काम कर सकेगी। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। धन्यवाद आप सबका मेरे साथ जुड़ने के लिए। आगे भी हम ऐसे ही फैसिनेटिंग और वैल्यूएबल सब्जेक्ट के साथ आपके साथ जुड़ते रहेंगे। नमस्कार, तब तक के लिए।